हलो फ्रेंड्स मेर्जी जादन और अभी तक आपने बहुत सुन रखा होगा के प्लास्टिक बैन, प्लास्टिक बैन, प्लास्टिक बैन तो आज मैं आपको बताऊंगी कि ऐसी कौन-कौन सी प्लास्टिक है जो बैन हो चुकी है तो अभी तक जो 50 और 55 बाइकरॉन की जो प्लास्टिक थी वो तो अल्रेडी पहले से ही बैन हो गई है तो उसका कोई इस्यू नहीं है तो अब जो बैन हुई है वो है सिंगल यूज प्लास्टिक और अपना जो इंडियन कल्चर है उसमें तो बैसे भी हर चीज को गिस गिस के यूज किया जाता है तो आज के वीडियो में फ्रेंट्स थोड़ा सा अगर लेंदी हो जाए तो प्लीज माइंड मत करना इस वीडियो में मैं आपको सारा कुछ जो आपकी कंफ्यूजन होगी वो मैं पूरी किलियर करूँगी बैसे तो काफी लंबी लिस्ट है कि इस में इस लिस्ट में काफी क कुछ है कि बहुत कुछ है तो इस वीडियो में सारा कुछ बताना पॉसिविल नहीं है फिर भी जितना होगा मैं सारा कुछ इस वीडियो में बताऊंगी कि कौन कौन सी प्लास्टिक बैन हुई है और कौन सी प्लास्टिक बैन नहीं हुई है फिर भी प्रेंट्स बहुत सार B ya video upload करूंगी तो बो वीडियो में upload करूंगी ask anju जादों चैनल पर तो ask anju जादों चैनल की जो link है वह मैं इस video के नीचे discussion walks में दे दूँ आप वहाँ से क्लिक करके उस channel को भी subscribe कर लें तो आपको उस video का भी notification आपको टाइम से मिल जाएगा तो फ्रेंट जो भी हमारे नई वीवर्स हैं जिन्हों ने अब तक हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे अंजुजादन चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकों जरूर प्रैस करें जिससे जो भी हमारे नए वीडियोज अप्लोड होंगे उनकी नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलेगी यह जो आप देख रहे हैं थर्मा कॉल की प्लेट तो यह थर्मा कॉल की प्लेट है यह तो पहले ही बैन हो चुकी है तो इसको तो हम एक तरफ रख देते हैं अब मैं आपको पताऊंगे कि कौन पहसे प्लास्टिक बैन होई है यह जो सिंगल यूज प्लास्टिक है यह आप दिस्पोजल देख रहे हैं यह वाले डिस्पोजल जो हैं शादी पार्टी यानि हर जगे आप कुछ भ वाली है और अब अब यह है आप चाहें 50 माइक्रोन बनाओ 500 बनाओ कितना भी माइक्रोन की आप इनको बनाएं यह सारा कुछ बैंड हो चुका है यानि कोई भी इसका कोई इसू नहीं है यह सिंगल यूज प्लास्टिक है तो यह तो अब यह नहीं चलेगी यानि इसको तो है आप माइक्रोन का जो चक्कर होता है वो खेतम हो चुका है अब चाह पचास माइक्रोन बनाओ 100 बनाओ डोड्र सो बनाओ कितने भी micron का बनाओ तो वो अब नहीं चलने वाला है तो single use जो plastic है वो ban हो चुगी है यह जैसे हैं यह चाई के कपे हैं यह आपने hotel बगरा मैं बहुत देखे हूँ उनमें काफी बार चाई भी पी होगी तो यह जो सारे plastic हैं यह ban हो चुगी है तो अगर आप इसकी machine purchase करना चाहते हैं आप business करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल भी न करें आप first जाएंगे अगर आप इसका business करेंगे तो आप first जाएंगे तो एक-एक करके मैं सभी कुछ बताती जाओंगी कि कौन-कौन से item हैं बेन हुए हैं और कौन-कौन सा बिजनेस आपको नहीं करना है तुहां पूरे वीडियो में बने रहे हैं तभी आपको पता चलेगा तो फ्रेंड्स अभी तक आपने देखा होगा इन चम्मचों से आपने बहुत सारी आईस्क्रीम खाई भी होगी और खाने के बाद वहीं डे जो चम्मचों होती है तो वह सारी कुछ यहीं पड़ी रह जाती है उनको बहुत सारे साल लग जाते हैं रिसाइकल होने में ऐसे माली जीए 400 साल इनको लग जाएंगे इन चम्मचों को रिसाइकल करने में तो अब इस लिए इनको बैन किया गया है सिंगल यूज जो प्लास होने वाला है तो फ्रेंट्स अब मैं आपको बता रही हूं आपका चहेता विजनेस और हां अपने दिल पर हाथ रख लीजिए कहीं आपके हाटवीट न बढ़ जाए तो अब मैं आपको बताने वाली हूं आपका चहेता विजनेस जो आप बंद होने वाला है दोना ये जो आप देख रहे हैं दोने ये भी फ्रेंड सब बैन होने वाले हैं जैसा कि आपने सुनाए सिंगल यूज प्लास्टिक है वो सब बैन हो जाएगी इसमें बैन इसलिए ये होंगे इसमें ये लगी हुई है पॉलितिन इसमें जो ये पॉलितिन लगी बैक में जो लगा हुआ है वो तो गल जाएगा पर कागस तो गल जाएगा पर यह जो पन्नी लगी हुई है यह रिशाइकल नहीं होगी यह नहीं गलने वाली है तो इस सिंगल यूज जो आइटम में वो सारे आइटम बंद कर दिये गए हैं तो फ्रेंस अभी तक आपने की बैटके इसका काम करते रहे देए चोरी चुपे इसको बना रहे हैं किूंकि इसमें जो प्लास्टिक यूज हुई है वो फ्लास्टिक बहुत हर्मि debido सिस्का माइक्रों की तो बात करी नहीं सकते क्योंकिает की बहुत पतली पन नहीं है तो चोरी चुपे लोगो इसको अभ इसका बिजनिस कर रहे हैं NGT और Pollution Control Board वाले हैं अगर उनको पता चलेगा कि इसका आप बिजनिस कर रहे हैं तो आपको उठा के ले जाएंगे तो फ्रेंट्स इसका बिजनिस आप बिल्कुल ना करें दोना पत्तल के तो आप भूली जाएं और इसकी मसीन को आप बिल्कुल ना देखें क्योंके फ्रेंट्स कुछ लोगों को बुरा भी लग रहा होगा मैं इस बात को आपको बताना चाहती हूँ कुछ लोगों को बुरा भी लग रहा होगा मैं दोना पत्तल के बारे मैं बोल रही हूँ मना कर रही हूँ क्योंकि hard strong जो business होती है वो कभी bend नहीं होती है कभी बंद नहीं होती है always चलते रहते हैं और उनसे income जो है आपकी एकदम तो आप करोड़ पती नहीं बन सकते पर दीरे दीरे जैसे जैसे आप अपने business को करते जाएंगे और करते रहेंगे तो business वो आपके कभी बंद नहीं और आपकी जो बच्ची हैं वो भी उस business को continuous करते रहेंगे मैंने जो दोना पत्तल का यह बताया यह long time चलने वाला business नहीं है क्योंकि यह disposal है कुछ भी यह glass है इन्हीं को आप ले ले लिजिए सिंगल यूज में आती है friends एक वार यूज किया और इनको फेक दिया जाता है तो कोई चीज रिसाइकल नहीं हो थी तो यह सारा कुछ बंद होने वाला है तो और भी friends आप जिसको बुरा लगना है लगता रहे मैं उसके बारे में नहीं बोल सकती हूं और मैं आपको इसी तरह से वीडियो में information देती रहोंगी और यह मैंने इसलिए बताया है यह जो मैंने आपको बताया है friends यह सारा कुछ जो आइटाम है जो सिंगल योज आइटाम है वो एकदम से तो बंद नहीं होंगे कि ऐसा नहीं है दो तारीक को बोला गया और यह तीन तारीकों यह सारा कुछ बंद हो जाए तो पहले पहले तो यह कैरी बैक जो है बो बंद कर दिये जाए इस पर दूसरे टाइप के प्लास्टिक बंद कर दी जाएगी फिर तीसरे टाइप के प्लास्टिक बंद कर दी जाएगी छोटी छोटी बोतल है वो भी बंद कर दी जाए नहीं एक एक करके वो सारी कुछ जो प्लास्टिक है वो बंद हो जाएगी इसमें एकदम से ऐसा नह जो पानी की बोटल है वो बैन कर दी गई है और एक लीटर की जो पानी की बोटल है वो अभी बैन नहीं की गई है वो आगे जाके बैन हो जाएगी अब आप यह कहोगे कि इसका सब्स्टूट क्या है एक लीटर की बोटल अगर बैन कर दी जाएगी तो कहीं घूमने के लिए जाते हैं तो पानी कैसे पीएंगे तो इसका सब्सक्रूट यह है कि रेलवे स्ट्रेशनों पे तो बाटर एटीम लगा दिये गए और बहुत सारे जो पबलिक ब्लेस होती हैं वहां पे भी बाटर एटीम लगा दिये गए हैं अब इससे फ्रेंट्स फाइदा आपी को होने व होगा जो फ्रिज की बोटल है वो आप अपने साथ में रख लें और कहीं भी जा रहे हैं जैसे इस्टेशन है या पबलिक प्लेस है तो आप वहां पे उसको जो बाटर एटीम है उनसे आप भरवा लें जो बोटल आपने एक लिटर की पंदर रुपई की खरीदी और उसमे सबसे जाद है जो फायदा होगा वो पबलिक का ही होगा तो अभी तक जो आपने देखा होगा कि आप मिठाई वगरा की दुकान पर जाते हैं रसकुला वगरा जो आप खरीदते हैं तो वो छोटे-छोटे जो कंटेनर होते हैं उसमें रसकुला चैना वो भरके दे दिये ज परचेश करके आगे सेल करना चाहते हैं तो वो आप बिलकुल ना करें ना ही तो आप इसका बिजनिस करें और ना ही आप इसको सेल करें आगे जाके जो दबाई की बोतले और जो प्लास्टिक के उनके उपर छुटी-छुटी धक्कन लगे होते हैं वो सारे कुछ बैन हो तो फ्रेंस यह अपनी हेल्थ के लिए बहुत हारमफुल होता है तो आपने देखा होगा कि आयर्वाइदिक और हो में पहते के जो बड़े बड़े व्रांड होते हैं वह अभी जो दवाईया हैं वह कांच की बोतलों में वह जो दवाईया वह रेक्ट नहीं करती है कि वह जो एक्चल में जो दवाईय होती है वही रहती है और प्लास्टिक की बोतल में अगर वो दवाईय फिल कर दी जाती है तो उससे रेक्शन भी हो सकता है तो दवाईया तो मोस्टली कांच की बोतलों में ही यूज करनी चाहिए तो अगर आप प्लास्टिक की बोतल वगेरा का ब बैन होने के बाद सबसे जाद जो बिजनेस बढ़ेगा वो है कांच का उद्दे होगी क्योंकि यह प्लास्टिक वाली जो बोतले होती है सिंगल यूजवाती बैन हो जाएंगी तो जो कांच के जो बोतले हैं वो सबसे जादा यूज होगी तो सबसे जादा उसके अगर आप करेंगे तो उसके बिजनेस में आपको सबसे जादा प्रॉफिट होने वाला है तो अगर आप कोई बिजनेस करने की सोच रहे हैं तो आप इस टाइप के जो बिजनेस होते हैं कांच से संबंदित आप उस बिजनेस को करें तो उसमें सबसे जादा आपको प्रॉफिट होने व गई किसी को पता चल गया कि आप उस बिजनिस को कर रहे हैं तो उस टाइम वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम में फस जाएंगे और सिंगल यूज प्लास्टिक में बहुत सारे आइटम हैं तो मैं एक एक करके अगर बताओंगी तो वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगा तो ऐस आपके अगर जो कुशन्स हों जो आपके डाउट्स हों तो वो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं तो उसके लिए भी हम एक और वीडियो अप्लोड कर देंगे आज कंजो जाद हों चैनल पर है तो उस चैनल की जो लिंक है हमने इस वीडियो के डिसकॉस उन बॉ रहे हैं इस चैनल पर जो नए हैं वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकोन जरूर पैस करें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहेगी तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं नैक्स्ट वीडियो में नई इंफॉन के साथ तो आप हमारी वीडियोज को जादर से जादर लाइक करें और सब्सक्राइब करके बैल आई को जरूर पैस करें ऐसी और वीडियोज के लिए बाई बाई मेक इन इंडिया